कुछा मोहे नजब दिखावा यह मैंने दू अंग उठी इनके बाद से लिया था एक दूरे नजब और एक फ्रोजा यह इरानी फ्रोजा है और यहां पर सफ्टुष मिल जाएगा सेकें जो इस्पेशल ही रहता है वह अपने पास रखते है तो हम दो अभी देखेंगे मोहे नजब यह दूरे नजब साफ और शक्फाफ यह है मोहे नजब यह ओरीजिनल मोहे नजब यह वो पत्तर वाहिद पत्तर वालियुत सलाम में पया जाता है इराक मोला अली मुश्किलु कुशा फ्वादि शुलाम कपरश्तान में यह पत्तर मिलता है और यह रूऊ मिलता है जो आफ यह यह replaced रहे इसे कहते हैं मोहे नजफ जब आस्मान से पानी बरसता है उसका अबिस्तान में तो ये पत्थरों में तबदील हो जाता है तो उनको इस तरह निकाल के फिर उने थोड़ा तराश्टे फिर ऐसे इस तरह बन जाता है वो इनमें जो ये golden golden आपको दिख रहा है इसको लोग कहते ह कि यह मौला अली मुश्किल कुछा के बाले मुबारक है पत्थर के अंदर जो इसे कहते हैं बाले मुबारक है यह वहाँ के लोह का मानना अतीरा यह जो है जो है तो यह कुछ पत्थर है और यह आप देख सुकते हैं यह और है यह सब औरीजिनल मुहे नजफ है जिस साइज मे हैं आपको चाहिए यह उस साइज में मिल जाएगा यहां पर और इस सब और इजिनल है कुछ भी इसमें डुलिकेट या मिला वाट कुछ नहीं यह सब ओरिजिनल है जिस साइज में चाहिए, जिस शेप में चाहिए, जल्य का लॉकिट बना सकते हाथ के अंगोठी बना सकते हाथ का लॉकिट बना सकते हाथ का लॉकिट बना सकते हाथ का लॉकिट बना सकते हार चीज में इसको यूज कर सकते पर आपको जो पत्थर चाहिए आपे वह पत्थर आपको मिल जाएंगा है जो ओरीजिनल वाले होते हैं उनको अलग रखा जाता है यह शोपीश है यह वाले शोपीश के लिए और यह वाले ओरीजिनल है कि यह है इरानी फ्रोजा यह देखें यह यह अंगुठी बने वी इसमें और यह और है कि यह और मक्सूस है यह देखिए ओरीजिनल फ्रोजा है विल्कुल गोल साफ दाना है बिल्कुल अच्छा शम्चु बाई कितने का जाला अंगुठी यह पांच हजार की है इंडियन रुपीश पांच हजार और यह वाली तीन हजार की है कोई भी लेले इसमें यह चोटी वा यह बिल्कुल अच्छे आदमी है और सब अच्छे चीज़े बेचते हैं कि पास कुछ भी डूब्लिकेट नी मिलेगा आपको यह देखिए यह बहतरीन चीज़ इसका नाम है उपल यह उपल पत्तर है बिल्कुल बहतरी यह यह देखिए यह यह याखूत अनारी याखूत यह अनारी याखूत है उरिजनल याखूत इसका क्या है फ्रैस यह 21 रुपे की एक अंगुठी है याखूत की और इनके पास अच्छे अच्छे अंगुठी है कर आपको कुछ भी चाहिए तब यहां पर आईए और यहां से लीजिए एड्रेस है माहिम सोला इस्टेशन से हैंने और फखरोदीन शाहस की दरगा पर ही मिलेगा और कहीं नहीं मिलेगा उऔर यह साही औरिजानल चीजें यहीं पर मिलेंगी आपको फखरोदीन शाह बावाकी दरगा के रोज़े के पास वादियुस सलाम कब्रिस्तान में शिरिफ यह वहीं मिलेगा पूरे रुह जमीन पर कहीं नहीं मिलता है यह बिल्कुल साफ दाना है देखिए इसके अंदर आप कहीं भी दाग धबा कुछ नहीं मिलेगा इसके अंदर इस चांदी में जड़ी की अंगूती है अब बिल्कुल साफ है और यह शिरिफ वहीं पर मिलता है और कहीं मिलेगा यह पूले वे समींगन पर यह पक्तछ वहां से निकाले जाते जब बरसात होती है बादियुस सलम में उस कब्रिस्तान में यह Candle टो बरसाद होती हो पानी जम जाता है पत्छरों में तब व्न यह और यह जड़ा हुआ है अपका ओपल और आपका ये फिरोजा यह है हुसाइनी फिरोजा यह इरॉजा इरानी फिरोजा इन पाया जाता है यहां पर औरिजिनल एक से चीज़ है आपको जो चाहिए यह चीज़ अलग रखते हैं और यह शोपीश के लिए मतलब ऐसा अगर आपको कुछ चाहिए नमील जाएं और और सिर्फ यह मकसूस लोगों के लिए कि सबको नहीं मिलती हैं यह सिर्फ खास लोगों को दिखाते हैं इस चीज़े और आपको थोड़े इतर वगएरा जो चाहिए खुश्बू का सामान भी मिल जाएगा वह तो मौला अली का सदका है अलहम्दलिल्ला आपको और बहुत अच्छे इंसान है हमारे शम्शु भाई जो प्राइज वोला यह थोड़ा कम जादा भी कर देते हैं अगर आपको कुछ चाहिए तो यहां से बात कीजिए बेश्चा आपको हर चीज मिल जागी इंशाललह जो पत्थर चाहिए आपको जो प्राइज यह बोलते हैं जरूरी निकि उससी प्राइज में मिलेगा कम से क बात की चेजिए इंशालला ये बूस अच्छ इन्हार जैसी यह फ्रोजाता ये ुश्रफा को तो नहीं मोजे यह 1,5,5 व्रुप्रमेरे में दिया तो बहुत तो इच्छ निकिगर तो धो जाता इन्शालला इंसे चेलिए फिर इंशालल्ह नेक्ट वालग में मुलाकशत ह alayhi wasallim. Salaatu As-salamu alayka ya Rasul Allah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam Haqq Ali Meulah Ali